बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे astro Tak चैनल में। हमारे सभी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, astro Tak ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हैं, Facebook पे हमें लाइक कर सकते हैं और Instagram पे हमें फॉलो भी कर सकते हैं। मैं हूं Rakhie Mishra, I am a numerologist, astrologist and a vastu analyst. दोस्तों, कई बार हम हमारे बच्चों के नंबर्स को लेकर के बहुत परेशान होते हैं, उनके कंसंट्रेशन को लेकर बहुत परेशान होते हैं, उनकी पढ़ाई को लेकर के तो हमेशा हमें कोई ना कोई टेंशन लगी ही रहती है। नंबर कम ना आ जाए, अच्छे से तो पढ़ रहा है और कंसंट्रेशन बनना चाहिए, ऐसी सारी चीज़ें हमारे मन में आती रहती हैं। क्या वास्तु आपकी इन सभी चीज़ों में, इन सभी टेंशन्स में कोई मदद कर सकता है? जी हाँ, बिल्कुल मदद कर सकता है। आइए जानते हैं आज इन्हीं चीज़ों के बारे में कि कैसे वास्तु आपके बच्चों की you know concentration में इफ़ेक्ट डाल सकता है। कौन-कौन सी चीज़ें आपको अपने बच्चों के कमरे में, स्टडी रूम में प्लेस करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, आइए जानते हैं। सबसे पहली चीज़ की बात करते हैं हम लोग हमारे बच्चों के कमरों में उनकी स्टडी को इम्प्रूव करने के लिए अगर हमें कोई चीज़ रिमूव करनी है तो वो है मिरर, यानी कि वाटर एलिमेंट। वास्तुशास्त्र में मिरर को वाटर एलिमेंट का माना गया है और अगर आपके बच्चों के कमरे में मिरर लगा हुआ है तो आजकल के बच्चे जो है ना बहुत ही ज़्यादा you know अपना लुक्स के लिए कॉन्शियस हैं और अगर आपके कमरे में उन्होंने मिरर लगा है तो फिर तो आप समझ लीजिए, और ख़ास तौर पे अगर उनका नंबर दो या छः है तो वो अपने आप को स्टाइल करने में बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे, इसलिए उनकी कंसंट्रेशन वीक हो सकती है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि उनके रूम में एटलीस्ट आप मिरर प्लेस ना करिए, जिससे वो अपनी स्टडीज़ में कंसंट्रेट कर सकें। दूसरे पॉइंट की बात करते हैं, वो है गैजेट्स। आज की डेट में कोरोना काल में हम लोग गैजेट्स से अछूते नहीं हैं, कोई परिवार गैजेट्स के बिना नहीं रह पा रहा है। बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई आप लैपटॉप्स में कराते हैं और फ़ोन्स उनको आपको देने ही पड़ रहे हैं। लेकिन जब भी स्टडी टाइम हो, लर्निंग टाइम हो, क्योंकि इन गैजेट्स में ना एक मैग्नेटिक इफ़ेक्ट होता है, वाइब्स होती हैं जो हमारी वेवलेंथ को बिगाड़ देती हैं। तो ऐसे में आपको अपने बच्चों के कमरों में से इस तरह के गैजेट्स, ख़ासतौर पे laptop, mobile phones, music system, ये सभी चीज़ें जो है रिमूव करनी चाहिए, स्पेशली जब वो स्टडी कर रहे हों, जब वो याद कर रहे हों, उस टाइम पे कंसंट्रेशन बहुत इम्प्रूवमेंट चाहिए होती है और अगर ऐसे गैजेट्स होंगे तो उनकी वाइब्स डिस्ट्रैक्ट होती रहेंगी। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों का बेड।
नींद हम सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना अच्छा हम सोएंगे, जितना रिलैक्स हम सोएंगे, उतना ही रिलैक्स अर्ली मॉर्निंग हम उठेंगे। और अच्छी नींद जो है हमारी हेल्थ के लिए भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। वास्तु में भी आप किस तरफ सिर करके सोएं, इसके लिए एक दिशा निर्धारित है। वैसे तो आप पश्चिम की दिशा की तरफ, दक्षिण दिशा की तरफ सिर करके सो सकते हैं और जो दिशा वर्जित है वो है नॉर्थ दिशा, क्योंकि उस दिशा में मैग्नेटिक इफ़ेक्ट्स होते हैं और जो हमें डिस्ट्रैक्ट करते हैं, डिस्टर्ब करते हैं, हमारी साउंड स्लीप को डिस्टर्ब करते हैं। ऐसे में आपको चाहिए कि आपके बच्चे का बेड आप इस तरीके से प्लेस करें कि सोते समय उसका सर साउथ दिशा की तरफ ही हो, जिससे वो सुबह जब उठे तो एकदम फ्रेश हो, पढ़ाई के लिए, स्टडीज़ के लिए, याद करने के लिए कंसंट्रेशन उसकी इम्प्रूव होगी। उसके अलावा जो बच्चों के कमरे में हम कुछ चीज़ें लगाते हैं, क्योंकि बच्चों का कमरा है तो हम कोशिश करते हैं ना सुंदर सा, डेकोरेटिव सा, अट्रैक्टिव सा हो, लेकिन नहीं, हमें अगर उसे जिस चीज़ के लिए प्रमोट करना है, जिस चीज़ के लिए हमें मोटिवेट करना है, उस तरह की चीज़ें ऐसी होनी चाहिए हम उसके रूप में। ख़ास तौर पे आप अपने बच्चों के कमरों में से सॉफ्ट टॉयज़ और वो भी वाइल्ड एनिमल्स के सॉफ्ट टॉयज़ तो मत रखिए। उससे क्या होता है कि जो भी चीज़ हम अपने लाइफ में देखते हैं उन चीज़ों का इम्पैक्ट हमारे ऊपर आता है। वो पॉजिटिव भी हो सकता है और वो नेगेटिव भी हो सकता है। एंड what we want, हम हमेशा यही चाहते हैं कि हमारे बच्चों के ऊपर पॉजिटिव इम्पैक्ट्स आए। तो वाइल्ड एनिमल लाइक अगर आपने लॉयन प्लेस किया है तो लॉयन क्या है, वो अपनी ताकत दिखाता है, अपने दूसरों को मारता है, परेशान करता है, उनके पीछे भागता है। तो हमारे बच्चों के अंदर भी कई कई इस तरह की चीज़ें आती हैं। पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। लॉयन की स्पीड बहुत अच्छी होती है, लेकिन जो बाकी चीज़ें उसके अंदर हैं, हम नहीं चाहेंगे कि हमारे बच्चों के अंदर वो चीज़ हो, वो तेज़ी उस तरह की हो। अगर हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, हम बात करते हैं वो है कलर्स। कलर्स बहुत इम्पैक्ट डालते हैं। आपने कई बार नोटिस किया होगा कि कोई शर्ट या साड़ी या कोई भी ड्रेसअप पहन करके वो कलर आपको बहुत सूट करता है, आप बहुत हैप्पी फील करते हैं। सेम वे जब हम हमारे रूम की प्लेसमेंट में कलर्स का यूज़ करते हैं तो वो ऐसे कलर्स होने चाहिए जो सूदिंग हो और बच्चों को उनकी स्टडीज़ में हेल्प करे। जनरली हम लोग हमारे बच्चों के लिए जो कलर सजेस्ट करते हैं that is green and yellow का कॉम्बिनेशन, because green colour है बुध का कलर जो कि कम्युनिकेशन के मालिक हैं, और दूसरा येलो कलर है देवगुरु बृहस्पति का कलर जो कि गुरु हैं, तो उनका कलर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब आप या तो ग्रीन एंड येलो के कॉम्बिनेशन अपने बच्चों के रूम्स में लगा सकते हैं, और जो कलर्स आपको अवॉइड करने हैं वो हैं white colour, dark brown colour या फिर ब्लू कलर आपको अपने बच्चों के कमरे में से अवॉइड करना है।
आप हमारे बच्चे, हमने सारी चीज़ें अच्छे से प्लेसमेंट कर दी है, उनकी बुक्स लगाई हैं हमने। बुक्स के लिए भी शेल्फ़ कहाँ होनी चाहिए, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आपने अपने बच्चे की बुक्स गलत दिशा में लगा दी हैं तो उसका इंटरेस्ट उन्हें पढ़ने में नहीं लगेगा। अब आपको क्या करना है, अपने बच्चों की जो बुक्स रखनी है वो रखनी है वेस्ट डायरेक्शन में, जिससे उनका कंसंट्रेशन, उनका मन करे कि वो बुक्स निकालें और पढ़ें, राइट। अब आपको क्या करना है, एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमने कलर्स के बारे में बात की, हमने आ, क्या आपको रखना है क्या नहीं रखना, हमने बेड के प्लेसमेंट की बात की। अब हम बात करते हैं बच्चों के इमोशंस की। हम एक ही जैसी जगह पे रहते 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 हमारे इमोशंस ब्लॉक होने लगती हैं, एनर्जीज ब्लॉक होने लगती हैं। तो बच्चों के रूम में भी वो एनर्जी ब्लॉक नहीं होनी चाहिए। उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप बच्चों के कमरे में एटलीस्ट हफ्ते में एक बार तो नमक के पानी का पोछा ज़रूर लगवाएं, जिससे वहाँ की जो नेगेटिव एनर्जीज़ हैं, जो स्टिग्नेंट एनर्जी है, वो रिमूव हो। सेकंड, आप अपने बच्चों के कमरे में ख़ास तौर पे कपूर का दिया या एरोमा लैंप ज़रूर जलाएं, जिससे वहाँ पे एक पॉजिटिव एनर्जी की वेव्स चारों तरफ रहें और बच्चे को बहुत रिलैक्स और सूदिंग महसूस हो। वो किसी भी तरह का, चाहे वो पढ़ाई का हो, चाहे वो आपका हो, आपका डर हो, उन चीज़ों का प्रेशर अपने ऊपर ना लें और धीरे-धीरे इन छोटी-छोटी चीज़ों से, बच्चों के कमरे की प्लेसमेंट से हम देखेंगे कि हमारे बच्चों के नंबर, उनकी कंसंट्रेशन, उनकी मेमोरी पावर, सभी चीज़ें धीरे-धीरे इंक्रीज़ हो रही हैं, उनके नंबर इंक्रीज़ हो रहे हैं और आप भी खुश और बच्चे भी खुश। सो, इन छोटी-छोटी टिप्स को ज़रूर अपनाइएगा and do let me know कैसे लगे आपको हमारे ये Vastu tips. Thank you so much and have a nice day.